प्रकाशित वाक्य के खुलासा कार्यक्रम में आपका हार्दिक स्वागत है। आज बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है Revelation chapter 4 को हम सब देखेंगे। बहुत सारे इंटरेस्टिंग बातें हैं। Let's welcome brother M D Jagan. Brother Jagan, welcome to the program.
Praise the Lord.
देखिए, आज जो है एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है जो कि Revelation 4 के बारे में हम बात करेंगे। इसलिए इंटरेस्टिंग मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इसका जो आरंभ है वह स्वर्ग है जो हम सबका है लक्ष्य है। हेवन एक पिक्चरिस्टिक व्यू है। बाइबल में कई जगहों में अगर आप हमारे एक ईसाई जीवन को लेंगे तो और हमें कहाँ पहुँचना ये पूछने पर सभी लोग, चाहे वो मैसेज हो, सॉन्ग्स हो, उसमें वो स्वर्ग, वो हेवन ऐसा कहते हैं। अब Revelation chapter 4 में हेवन के बारे में एक तस्वीर दिया गया है। इस Revelation chapter 4 के बारे में आप जरा बताइए, हेवन के एंगल से हमें कैसे देखना चाहिए?
वास्तव में हम स्वर्ग के बारे में बहुत से विवरण देखते हैं, बहुत व्याख्या देखते हैं, बहुत से दर्शन, बहुत सी किताबें, बहुत सी चीज़ें हैं।
करेक्ट। जी।
अगर स्वर्ग के बारे में देखें तो अलग से ये बड़ा विषय है।
जी।
अगर सच में हम स्वर्ग के बारे में जानना चाहते हैं, स्वर्ग कैसा है, उसकी बनावट, स्वर्ग की बनावट, इसे हम जाने, इसलिए परमेश्वर ने यह चौथा अध्याय रखा है। यह ऐसा क्यों रखा अगर इसके बारे में पूछे तो इस चौथे अध्याय के पहले तक बाइबल में स्वर्ग के बारे में हमने कुछ भी नहीं देखा है।
ओके।
ऐसा इसलिए कि स्वर्ग तो मनुष्य के लिए छिपाई गई जगह है।
हम्म।
अगर आप पुराने नियम में पवित्र लोगों के बारे में देखें, सभी के सभी स्वर्ग में नहीं गए।
हम्म।
केवल एक ही व्यक्ति स्वर्ग में गया था। वो कौन था? एलिया। तूफान आया और फिर वो स्वर्ग में उठाया गया। अब इसका अनुवाद कहता है कि स्वर्ग लोक यानी लोगों से अलग ऐसी जगह। परदेसी इसका मतलब इस देश से परे रहने वाला, स्वदेशी मतलब इसी देश में रहने वाला।
हम्म।
स्वर्ग लोक मतलब इस लोक से वो किसी और लोक में चला गया, यानी उस हिसाब से ही वो दिया गया है।
हम्म।
देखिए, यीशु ने कहा पिता के पास रहने के लिए बहुत से स्थान हैं, और फिर भजन संहिता में ये कहता है कि हे स्वर्ग तुम उसका गुणगान करो। अब देखिए, स्वर्ग का मतलब क्या, बहुत से स्वर्ग है, ये देखेंगे। अब असल में बाइबल में स्वर्ग के लिए, आकाश के लिए देखिए एक ही शब्द उपयोग किया गया है। अभी हम हिंदी में आकाश और स्वर्ग के लिए एक शब्द कहते हैं, और इसलिए उत्पत्ति एक एक देखिए, यानी देखिए यहाँ पर क्या उपयोग किया गया है। In the beginning God created the Heavens and the earth.
Heaven, earth, Correct.
अब हेवंस के लिए स्वर्ग यही शब्द उपयोग किया जाना चाहिए, लेकिन हिंदी में कहता है आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की।
जी।
यह आकाश जो है जिसे हम आकाश कहते हैं, इस आकाश का एक लेयर स्वर्ग है। वो लेयर कौन सा है? अब यहूदी विश्वास के अनुसार सात आकाश हैं और पौलुस कहता है कि तीन स्वर्ग हैं, हर एक स्वर्ग का एक नाम है और तीसरा स्वर्ग पैराडाइज यानी वही स्वर्ग है।
हम्म।
हम जिस आकाश को देखते हैं उसका एक नाम है, परमेश्वर जहां पर रहता है उसका स्वर्ग नाम है। अब ये जो स्वर्ग है ये कैसा है, इसके बारे में पुराने नियम में पवित्र लोगों पर कोई खुलासा नहीं किया गया था। यानी हाँ, इसका खास कारण है।
क्यों, इसका कोई कारण है क्या?
इसके लिए आत्मिक गहराई में हमें जाना होगा। इसका कारण क्या है? परमेश्वर ने मनुष्य को बनाया है, स्वर्ग के लिए ही बनाया है। बाइबल ऐसा ही कहती मलाकी दो पंद्रह में, क्योंकि तूने उसे एक को बनाया जबकि और आत्माएं उसके पास थी, और एक ही को क्यों बनाया? इसलिए कि वो परमेश्वर के योग्य संतान चाहता है। इस तरह कहता है। तो उन्हें ले जाकर स्वर्ग में रखना ये परमेश्वर का प्लान था, अल्टीमेट प्लान, इसलिए मनुष्य को बनाया।
अल्टीमेट प्लान।
आज भी मनुष्य को स्वर्ग में ले जाना परमेश्वर का प्लान है, इसमें दो राय नहीं। लेकिन जब मनुष्य गिर गया तो उसे स्वर्ग नहीं ले जा सकते थे। मनुष्य के गिरने के बाद प्रभु को नहीं देख सकता था। तब तक परमेश्वर के साथ घूमता था, लेकिन बाद में उसे नहीं देख पाया।
हम्म।
तो परमेश्वर को नहीं देख पाया और फिर उसके बाद मनुष्य परमेश्वर से दूर होने लगा। उदाहरण के लिए, यानी इसराइलियों ने कहा कि परमेश्वर बात न करे, मूसा बात करे, परमेश्वर बात न करे। और उसके बाद शाऊल के समय में हम पर राज करने के लिए एक राजा चाहिए, तब परमेश्वर ने कहा मैं राज न करूं, ऐसे मुझसे दूर हुए। प्रभु के साथ मिलना छोड़ा, चलना छोड़ा, बात सुनना छोड़ा, उसके शासन को छोड़ा और धीरे धीरे प्रभु से दूर हुए, अलग हुए, यानी गैप बढ़ता चला गया।
सेपरेट हो रहे हैं, गैप।
यहेजकेल की किताब में देखिए, भवन से परमेश्वर को दूर किया, यानी मेरी शुद्ध जगह से मुझे दूर किया, ऐसा काम इसराइल ने किया है। यानी जो मनुष्य स्वर्ग के लिए बना वो परमेश्वर से दूर हो गया। ये दूरी पार करके मनुष्य को स्वर्ग में पहुंचाने के लिए यीशु आए।
हम्म।
ये स्वर्ग का पूरा प्रोजेक्ट है। तो फिर क्या हुआ, मनुष्य जो दूर चला गया स्वर्ग को वो भूल गया, यानी स्वर्ग से दूर होकर दूसरी जगह गया, नरक में गया। स्वर्ग नरक अपोजिट डायरेक्शन में है। स्वर्ग से दूर जाएंगे तो नरक के करीब आएंगे, नरक से दूर जाएंगे तो स्वर्ग के पास आएंगे। यही विषय है। देखिए, यानी स्वर्ग से दूर जाएंगे तो आप कहां पर पहुंचेंगे? नरक के पास। तो देखिए, पुराने नियम के पवित्र लोग जो अधलोक के बारे में कहते हैं, याकूब में कहा है, यानी मैं अपने जीवन के दुखों के साथ पाताल तक पहुंच गया। भजनकार क्या कहता है? अगर मैं अधलोक में बिस्तर बिछाऊं, अय्यूब कहता है अगर मैं अधलोक में उतर जाऊं, तो ये सब किसके बारे में कह रहे हैं?
हम्म।
अधलोक के बारे में कह रहे हैं। देखिए,
लेकिन उसमें भी ओल्ड टेस्टमेंट में बहुत से प्रभु के लिए अध्ययन करने वाले भी हैं, ऐसा है ना?
नहीं, वो सब सिद्ध कर चुके हैं।
हाँ हाँ,
इब्रानियों ग्यारह उनचालीस कहता है, विश्वास के द्वारा इन सब के विषय में अच्छी गवाही दी गई।
करेक्ट।
ये कौन है? हाबिल से शुरू करके वचन बत्तीस तक बताया है।
बहुत से कैरेक्टर्स हैं।
वो सब हैं। इतने लोगों ने हासिल किया और जीत हासिल की, पर फिर भी जो लोग इसे नहीं पा सके वो लोग स्वर्ग तक नहीं पहुँच सके, वो वहाँ नहीं जा सके।
हम्म।
कारण क्या है? देखिए, इनमें पाप है, चाहे वो कितनी भी सच्चाई से जिए, लेकिन फिर भी परमेश्वर और इनमें जो गैप है उसे भर नहीं पाए, क्योंकि परमेश्वर इतना शुद्ध है।
हम्म।
उस स्थिति में मनुष्य नीचे गिरता है, यानी गिरा हुआ मनुष्य बहुत दूर जा चुका है, इसे फिर से परमेश्वर के पास लाना है, स्वर्ग में आने लायक बनाना है। यानी अगर इसे देखें, ये तो आम तौर पर, यानी कोई गुजर जाए, मर जाए, हम क्या कहते हैं, कहाँ गए हैं?
स्वर्ग चले गए बोलते।
स्वर्गवासी हो गए, है ना? देखिए, बस में लिखा था, मैंने पढ़ा है, सीढ़ी पर खड़े रहना और स्वर्ग में जाना, इस तरह से लिखा था। यानी सब मनुष्य कहाँ जाते हैं? स्वर्ग में जाते।
स्वर्ग में।
कैसे किसी मनुष्य में इस तरह का बड़ा बदलाव आता है?
हम्म।
हर कोई कहता है कि मैं मरकर स्वर्ग में जाऊंगा, स्वर्ग में जाऊंगा। कैसे मनुष्य यीशु मसीह के आने के पहले सब लोग कहते थे कि मैं अधलोक में जाऊंगा, अधलोक में जाऊंगा। डिफॉल्ट से ही हम लोग क्या कहते रहे हैं, मैं मरूंगा तो स्वर्ग जाऊंगा। ये विचार हमारी आत्मा में डिफॉल्ट में क्यों आया है? यानी यीशु के आने के बाद ही स्वर्ग का जो संदर्भ है मनुष्य तक आया। तब तक स्वर्ग जाने का रास्ता ही नहीं था, विश्वास नहीं था, उसके लिए कोई संघर्ष भी नहीं था। कुछ भी कर ले स्वर्ग नहीं जा सकते थे, इसलिए डिफॉल्ट में ही वो अधलोक में जाते। यीशु के आने के बाद चाहे कोई भी हो, यीशु को अपनाए तो स्वर्ग में जा सकते हैं। और तब क्या होता है, डिफॉल्ट ही उन लोगों के मन में मैं स्वर्ग में जा सकता हूं, इस तरह से ये बात आ जाती है। यानी ये जो स्वर्ग है वो परमेश्वर ने यीशु मसीह के आने के बाद सबके लिए निर्धारित करके जगह बनाई, ऐसा है, और ये दिया है, ये प्रॉमिस लैंड है।
लगभग एक प्रॉमिस लैंड।
असल में इसराइल जो है वो तो भूमि पर का प्रॉमिस लैंड है, और स्वर्ग जो है वो आकाश में हमारे लिए प्रॉमिस लैंड है। यानी इसराइल की कनान देश में जाने की निर्गमन में जो यात्रा है वो यहाँ से स्वर्ग में जाने के लिए मानो एक चाबी है। यानी ये तो एक परछाई है, वो असली है। यानी हम यहाँ पर क्या-क्या करके सुधर रहे हैं, क्या करना है, ये एक फॉर्मूला है। अगर इसे सुधार ले तो हम स्वर्ग में जा सकते हैं। उदाहरण के लिए मिस्र में उन्होंने बड़े बेटे को मार दिया था, है ना, यानी शैतान का सिर कुचला गया। उस दिन फसह का मेमना मारा गया तो वहां यीशु को क्रूस पे चढ़ाया गया। और फिर उसके बाद में इसराइली लोग लाल समुंदर पार करते हैं। लाल समुंदर पार करना यानी पानी का बपतिस्मा लेना, पौलुस ने कहा। वो उसे पार करके वहां आते हैं। तीन दिनों बाद वो वहां पहुंचते हैं। तीन दिनों बाद यीशु जी उठे। ये लोग तीन दिनों बाद वहां पर पहुंचे। वहां पहुंचने पर बारह नहरें थी और सत्तर खजूर के पेड़ थे। यहाँ बारह प्रेरित और सत्तर चेले थे। यहाँ पवित्र आत्मा का अभिषेक है, वहां आग का खंबा, बादल का खंबा, यानी इसी के जैसे वहां था। जो वहां था यहाँ पर है। वो वहां से कनान में जाते हैं, हम यहाँ से स्वर्ग में जाते हैं। यानी ये इसी तरह से होता है।
तो ओल्ड टेस्टामेंट और रेवलेशन में लिंक है और हेवन के साथ भी इसका लिंक है।
इसलिए हमें पुराना नियम दिया गया है।
दिया गया।
देखिए, पुराने नियम में हर एक जो पात्र है वो पृथ्वी पर से स्वर्ग में जाने के लिए प्रयोग किया गया पात्र है। इसे ध्यान में रखते हुए पढ़ना है।
हम्म।
यानी ये स्वर्ग तो ऐसी जगह नहीं है जो कि सच में अस्तित्व में ही नहीं है। यानी ये जो चौथा अध्याय है, सबसे पहले मनुष्य को स्वर्ग कैसा होगा, स्वर्ग के भीतर कैसा होगा, ये सब वो बताता है। लेकिन तब तक ये जो ऐसा दर्शन है, ये तो मनुष्य में था ही नहीं।
नहीं है।
वो कैसा है कोई नहीं जानता था। यूहन्ना पर यह पहली बार प्रकट हुआ। देखिए, बहुत से लोग पूछते हैं, यशायाह ने भी बताया था कि आकाश के सिंहासन पर कोई विराजमान है। यशायाह ने कहा, यहजकेल ने देखा था चार प्राणियों को। ये सारे जो चिन्ह हैं, इसे हम अलग-अलग अंश में देख सकते हैं, ट्रेलर जैसे। यानी ओरिजिनल में जो मेन है, यानी वो पूरी तरह से स्वर्ग में गया था, यानी स्वर्ग का कोना कोना उसने देखा कि ये सब कुछ इस तरह से है, ये केवल यूहन्ना था, केवल यूहन्ना को दिखाया।
तो अपोस्टल जॉन को पैटमोस आइलैंड में वह सौभाग्य मिला,
ये सच में बहुत बड़ा सौभाग्य था।
सौभाग्य मिला है।
यानी स्वर्ग के बारे में हमने जितनी भी कहानियां सुनी उसका पूर्ण विराम तो यहाँ चौथे अध्याय में है।
हम्म। अब इस चौथे अध्याय को हमें कैसे समझना है, क्योंकि ओपनिंग में अगर आप देखें तो एक हेवन के बारे में इंट्रोडक्शन कर रहे हैं, इसे हम कैसे अंडरस्टैंड करेंगे?
अभी हम अपने दर्शकों को प्रकाशित वाक्य गहराई से समझा रहे हैं।
हम्म।
पार्ट टू में है, सीजन टू में है।
सीजन टू में है,
जो लोग हमारे साथ सीजन वन में जुड़े थे वो अगर हमारे साथ जुड़ जाएं तो इसे और भी गहराई से जान पाएंगे,
सही है। और दूसरी बात है कि सीजन वन को देखने से ये समझ में आएगा।
तभी वो इसकी गहराई को अपनाएंगे। सीजन टू में हम स्वर्ग के बारे में देखने वाले हैं। इसे कैसे समझे? देखिए, सीजन वन देखने वाले लोगों को ये समझना आसान होगा, इसलिए कह रहा हूँ। यानी स्वर्ग की जो बनावट है उसके बारे में मैं बता रहा हूँ। ओवरऑल मैं स्वर्ग की बनावट के बारे में बता रहा हूँ। पहले वो देखता है सिंहासन पर कोई बैठा हुआ है, उसके चारों ओर, यानी यहाँ पर गौर से देखिए, सिंहासन है, उस पर कोई बैठा है, उसके आजू बाजू चौबीस प्राचीन हैं, एल्डर्स, और चार प्राणी हैं, ठीक है, क्रीचर, फोर क्रीचर।
एल्डेस्ट, हम्म, क्रिएशन,
उसके बाद में सात आत्माएं या सात रूह, ठीक है। इसके बाद में एक पार्टीशन है, कांच का सागर, ग्लास, पानी, ऐसा बना है।
ग्लास,
इसके बाद में अगर बाहर आए तो वहां पर भीड़ है, वो बड़ी भीड़ है। इस स्वर्ग को हम कैसे बांट सकते हैं? कांच के समुद्र के पार और कांच के समुद्र के पीछे, इस तरह से। यानी इस तरह की बनावट की जानकारी हमें दी है। अब इसके बारे में जो मैं बता रहा हूं थोड़ा अलग बता रहा हूं। स्वर्ग के बारे में कहते हुए बाइबल क्या कहती है? यानी पहले स्वर्ग के बारे में कहती है, इससे किसी मनुष्य ने इसके पहले कभी नहीं देखा। हम तो निर्धारित हैं कि जो आंखों ने नहीं देखा, जो कानों ने नहीं सुना, जो मनुष्य के चित्त में नहीं उतरा है, है ना, लेकिन वो है। अब ये कैसे, इसे पूछे तो स्वर्ग में और मनुष्य में परमेश्वर ने कुछ समानताएं बनाई हैं। उदाहरण के लिए आप में जीवन है, है ना?
जी हाँ,
इस जीवन का कोई ढांचा नहीं है और इस जीवन का देखिए कोई भी रंग नहीं है और इस जीवन का कोई टेस्ट नहीं है, कोई स्मेल नहीं है, लेकिन ये है।
इसे सिर्फ महसूस कर सकते हैं। एक दिन जब ये चले जाएगा तो सारा शरीर वेस्ट हो जाएगा। अब देखिए जीवन कहाँ पर है पता नहीं, लेकिन वो है।
हाँ।
हवा, इस हवा को हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते हैं। ये जिस जगह बहती वहां की स्मेल होती है। इसे हम हाथों में पकड़ नहीं सकते हैं। जिसमें रखेंगे उसके आकार में होगी। यानी हमारे जीवन में जो ऑक्सीजन आता है वो हमारे आकार में होता है। उसी तरह से हवा है, वो कहाँ से बहती है, कहाँ पर जाती है पता नहीं। आकाश को ही देखिए, आकाश का रंग क्या है? बहुत से लोग कहते हैं ब्लू, नीला है। यानी सुबह वो नीला है, दोपहर में पीला है, शाम को ऑरेंज है, रात को काला है। ये सूरज की किरणों पर ही आधारित होता है।
हम्म।
लेकिन आकाश का रंग क्या है पता नहीं, सीमा क्या है पता नहीं, सच में आकाश की ऊंचाई कहाँ है, ये कहाँ खत्म होता है पता नहीं, पर आकाश तो है। इसी तरह स्वर्ग है। क्यों अगर ऐसा पूछते हैं तो इस स्वर्ग का रिफ्लेक्शन हम सब में है। यानी ये सब जैसा है इसी के जैसे स्वर्ग है। ये सब कुछ बिल्कुल ऐसा ही है। ये रचना मेरी बनाई हुई है, इसे तुम नहीं समझ पाओगे कहाँ है। मैं स्वर्ग में रहता हूँ, तुम उसे कैसे समझोगे? मैं इससे भी ऊंचा हूँ। इसे ही समझने के लिए हमें ये दिया गया है। इसे हम कैसे समझ सकते हैं? केवल इसी के द्वारा समझेंगे। यानी इस चौथे अध्याय में हम जितनी गहराई में जाएंगे उतना ज़्यादा स्वर्ग के बारे में अच्छे से जान पाएंगे।
इतना इंटरेस्टिंग है। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद ये जो फोर्थ चैप्टर है इसे हम कैसे पढ़ेंगे, इसमें जो ट्रेजर्स है उसे हम कैसे समझेंगे, ये डीप होने पर भी इसे आसानी से कैसे हम समझेंगे, उसके लिए कई सवालें हैं। ब्रेक के बाद बात करेंगे।
Welcome back to the program. दर्शकों से मेरा एक अनुरोध है, ये रेवलेशन के बारे में जब हम बात करते हैं तो बहुत सारे कमेंट्स हैं, बहुत खुशी हुई है, बहुत लोग कमेंट्स कर रहे हैं, आपके लिए उपयोगी कह रहे हैं। लेकिन क्या है कि फॉर एग्जांपल हम लोग Revelation chapter 4 के बारे में बात कर रहे हैं। मेरा छोटा सा रिक्वेस्ट ये है कि आप Revelation chapter 4 को अगर आप पढ़ लें तो उसके अंदर जो विषय है उसे थोड़ा सा अगर आप ट्राई करके अंडरस्टैंड करें, उसके बाद ये प्रोग्राम अगर आप देखेंगे तो आप आसानी से समझ पाएंगे। यही हमारा रिक्वेस्ट है। आइए चलिए ब्रदर जगन से हम सवाल पूछते हैं। चैप्टर 4 को हम कैसे समझेंगे, क्योंकि स्टार्टिंग में ही हम हेवन के बारे में डिस्कस किए, लेकिन हम इसे कैसे पढ़ के अंडरस्टैंड करेंगे?
स्वर्ग की बनावट के बारे में हमने ब्रेक के पहले यहाँ देखा है।
आपने बताया।
स्वर्ग की बनावट, इसके बारे में हम आसानी से समझाकर बताते हैं। परमेश्वर ने स्वर्ग का जो नक्शा है उसे जिप फाइल बनाकर, यानी वो नक्शा मूसा को दे दिया, और वही तो वो तंबू है, टैबरनेकल।
हम्म,
कैसे है अगर ये पूछते हैं तो, यानी उस तंबू के दो भाग थे। इसी के बारे में इब्रानियों अध्याय सात अध्याय आठ में हम अच्छे से पढ़ सकते हैं। अगर हम इसे पढ़ते हैं तो इसके दो भाग हैं, उनमें से एक है ये पवित्र स्थान, फिर इसके बाद महापवित्र स्थान। ये पवित्र स्थान यानी भूमि है और महापवित्र स्थान तो स्वर्ग है। इस भूमि से हम स्वर्ग में कैसे जाएंगे? देखिए, इसके बीच में एक दीवार है, यानी वो दीवार ऊपर आसमान तक इसे आप पार नहीं कर सकते। मनुष्य और परमेश्वर के बीच दीवार है। यीशु मसीह मरकर अपने शरीर की रुकावट को दूर करके वहां पर प्रवेश करते हैं, महापवित्र स्थान में प्रवेश करते हैं।
जी हाँ।
वो हमारे महायाजक है, इस तरह से वचन कहता है।
और जब वो क्रूसीफाई होते हैं तो वो तोड़ा जाता है।
वो दीवार तोड़ दी गई है।
हम्म,
तो इससे क्या हुआ कि स्वर्ग के लिए द्वार खुल गया।
हम्म,
पुराने नियम में पवित्र आत्मा के बारे में मैंने कहा द्वार नहीं खुला, वो कहीं नहीं गया। इब्रानियों ग्यारह वचन सोलह में पढ़े तो वो सब जो कहा गया था उसे उन लोगों ने प्राप्त नहीं किया, और फिर ये कहता है कि उन्होंने उस स्वर्गलोक की आशा की और वो उन्हें नहीं मिला। इस तरह वचन कहता है। ऐसा इसीलिए कि यीशु मसीह का लहू उस समय तक नहीं बहाया गया था, पर जब यीशु मसीह का लहू बहाया गया तो पिता और हमारे बीच में बातचीत के लिए जगह खुल गई, हम वहां जाने योग्य बने। यानी देखिए, स्वर्ग और भूमि में जो बनावट है, यानी जैसे तंबू में था पवित्र स्थान और महापवित्र स्थान। अब देखिए पवित्र स्थान में क्या-क्या था, इसे देखा जाए तो वहां पर एक दीवट है, सात दीपक हैं, सोने का दीपक, एक मेज और फिर बारह रोटियां हैं, यानी ये सब वहां पर रखा गया है।
जी हाँ।
इसे कौन खा सकता था? केवल याजक खा सकते थे, बारह रोटियां खा सकते थे।
हम्म,
लेकिन फिर भी देखिए वो महापवित्र स्थान में बिल्कुल नहीं जा सकते थे।
नहीं जा सकते।
साल में एक बार महायाजक वहां पर जाकर आता था।
जी हाँ।
यही तो बारह प्रेरितों का उपदेश था। अब ये दीवट किसे दर्शाता है? कलीसिया को दर्शाता है। प्रकाशित वाक्य अध्याय एक अंतिम वचन में ये जो दीवट है ये कलीसिया को दर्शाता है। कलीसिया को जो दीपक दिया गया है वो यीशु है। ये जो शाखाएँ जिस पर वो रखा गया ये बिल्कुल अलग है। देखिए कलीसिया किस पर आधारित है? कलीसिया यीशु पर और वचन की रोशनी पर आधारित है और इसी के जरिए प्रेरितों का जो उपदेश है उसे हम ग्रहण करेंगे। बारह रोटियां, मैंने कहा था ना, आसानी से समझ पाएंगे।
हम्म।
दीवट है और उसकी शाखाएं हैं।
जी हाँ।
शाखाएं संस्था को दर्शाती है। जकरिया की किताब में हम अध्याय चार में से पढ़ सकते हैं। दीपक जो है वो यीशु मसीह है। प्रकाशित वाक्य अध्याय इक्कीस वचन चौबीस और पच्चीस मेमने के बारे में बताया। ये दीवट रखा गया है, यानी कलीसिया के साथ में परमेश्वर का आत्मा मिलकर काम करेगा और उससे रोशनी आएगी। यही पवित्र आत्मा की महिमा है। अब इस रोशनी में क्या खाना है? मेज पर रखी रोटियां खानी है। मेज पर जो रोटियां हैं वो प्रेरितों का उपदेश है। ये तो बारह रोटियां हैं, यानी जब इसे हम खाएंगे तभी महापवित्र स्थान में जाएंगे, हम उस जगह पर जाएंगे।
जी हाँ।
यही प्रोसीजर है। देखिए अभी हम भूमि पर हैं।
जी हाँ।
यह कलीसिया तो एक संस्था है, इसके माध्यम से ही वो हमें उपदेश देते हैं। और इस उपदेश का आधार क्या है? प्रेरितों ने जो नए नियम में दिया है ये उसी के आधार पर है। यानी अगर हम इसे ग्रहण करते हैं तो स्वर्ग में जाना आसान होगा।
इसीलिए जब हम सात चर्च के बारे में बात करते हैं तो ये आप ओवरकम कहते हैं।
जो जय पाए उसे, देखिए यहाँ पर यीशु मसीह एक एक करके इन सभी पर जय पाते हैं।
Correct
सबसे पहले अध्याय चार में शैतान पर जय पाते हैं, है ना?
correct.
फिर हवा और समुद्र पर जय पाते हैं, एक एक करके। फिर उसके बाद में अंतिम शत्रु जो मृत्यु है उस पर क्रूस पर जय पाई। वो सब पर जयवंत हुए, हमें जयवंत बनाते हैं। पवित्र स्थान से महापवित्र स्थान में जाना है। हम भूमि पर पवित्र स्थान में है, हमें महापवित्र स्थान स्वर्ग में जाना है।
So which means in other words हम इसे ओवरकम किए बिना अंदर नहीं जा सकते।
नहीं जा पाएंगे। जी, यही अर्थ है।
इसका अर्थ तो यही हुआ ना,
देखिए, जयवंत होने के लिए कलीसिया है, ये काम है, वचन है।
उसे भी वितरित करके सात अलग कलीसिया।
इसे ही तो हम सात दीपक कहते हैं, और इसलिए मैं कहता हूँ सात दीपक सात कलीसियाएं हैं।
जी।
सात कलीसियाओं के लिए उपदेश है, बस यही है। इसलिए मैं कहता हूँ ये जो रोशनी है इसका हम लोग हिस्सा हैं। यानी इस प्रोग्राम के द्वारा हम कुछ प्रकाशन बता रहे हैं, उस समय कलीसिया के द्वारा दिया जाता था, अब ये भी परमेश्वर ही देते हैं।
हम्म।
यानी लोग इसे ग्रहण करेंगे और इस प्रकाशन को पाएंगे तो स्वर्ग में जाने के लिए उन्हें स्पष्टता मिलेगी। यानी यही तो स्वर्ग की बनावट है। स्वर्ग कैसा है देखिए, अभी तक मैंने जो बताया वो तो भूमि के बारे में है। बारह प्रेरित और ये सब अगर भीतर जाए महापवित्र स्थान में वाचा का संदूक रखा हुआ है और उस वाचा के संदूक के ऊपर करूब हैं।
जी हाँ।
ऊपर से परमेश्वर कहते हैं। उसके भीतर क्या है? उसके भीतर मन्ना है, हारून की छड़ी है और उसमें पत्थर की वो पटिया है। महापवित्र स्थान में केवल इतना ही है।
हम इसे दयासन कहते हैं। स्वर्ग में इसका नाम सिंहासन है। सिंहासन के आसपास करूब और साराप होते हैं। यशायाह अध्याय छह वचन दो ये कहता है, ऊपर उठते हुए पवित्र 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 इस तरह कहते हैं। यहाँ पर परमेश्वर का दयासन है, वहाँ सिंहासन है। हम उसके करीब आते हैं, इस तरह से पौलुस लिखता है। दयासन के पास में आते हैं, पवित्र स्थान यानी इस भूमि से महापवित्र स्थान में प्रवेश करते हैं। इसका रास्ता यीशु ने खोला है। मैं ही मार्ग, सत्य और जीवन हूँ। उसने मार्ग खोल दिया है। इसके हिसाब से जाएँगे तो वहां जा पाएंगे। अध्याय चार में जरा पढ़िए। अध्याय चार साफ कहता है परमेश्वर सिंहासन पर हैं, उसके चारों ओर चौबीस प्राचीन बैठे हैं।
एकदम साफ दिया गया। जी हाँ,
इतना ही है। और उधर कांच का सागर है। कांच का समुंदर किसे दर्शाता है? सुलेमान के बनाए भवन में पानी की हौदी थी। यही मिलाप के तंबू में पीतल की हौदी थी। इसमें धोकर ही आगे बढ़ना है, यानी बपतिस्मा लेकर ही आगे जाना है। स्वर्ग की जो बनावट है उसी के अनुसार तंबू की बनावट बनाई गई, यानी इसमें की हर एक चीज उस तंबू में जैसे बताई गई है वही अध्याय चार में बताई गई है।
रिफ्लेक्ट होगा।
कांच के सागर के पहले एक ग्रुप है और इसके पीछे एक ग्रुप है। उदाहरण के लिए प्रकाशित वाक्य अध्याय सात वचन नौ में, इसके बाद मैंने देखा कि इसके बाद मैंने दृष्टि की और देखो हर एक जाति और कुल और लोग और भाषा में से एक बड़ी भीड़ जिन्हें कोई गिन नहीं सकता, श्वेत वस्त्र पहने और अपने हाथों में खजूर की डालियां लिए हुए सिंहासन के सामने और मेमने के सामने खड़ी है, ये कहता है। अब ये सब कहाँ है? वहां सिंहासन की बगल में है।
वही करेक्ट।
इसी के साथ प्रकाशित वाक्य पंद्रह दो में पढ़े तो एक समूह है। ये कहता है, और जो लोग उस पशु पर और उसके बुत पर और उसके नाम के अंक पर जयवंत हुए थे, उन्हें उस कांच के समुद्र के निकट परमेश्वर की वीणाओं को लिए हुए खड़े देखा। यहाँ पर एक ग्रुप है, यानी स्वर्ग में अपनाए गए लोगों का एक समूह है, क्लेश काल के लोगों का एक समूह है।
सो हर कोई एक जगह पर नहीं जा रहे, डिफरेंट प्रोटोकॉल्स हैं
जी हाँ, हर एक को एक एक जगह दी थी, उसकी क्रियाओं का फल उनके साथ आता है, उसके स्तर के अनुसार आता है।
अपने अपने लेवल के अनुसार।
देखिए स्वर्ग के अंदर के जो भी कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पर बताए गए हैं, स्पष्ट रूप में लिख कर दिए गए हैं। देखिए यहाँ पर ये है, लेकिन इसे और भी यानी स्पष्ट रूप में पार्ट पार्ट करके यूहन्ना ने हमें दिया है, क्योंकि उसने इसे देखा था। उसने इसे देखकर लिखा। हम आधे घंटे में इसे लोगों को समझाने की कोशिश करते हैं, यानी हम तो इसे रैपिड फायर के जैसे इसे बताते जाते हैं, अलग-अलग करके इसे समझा सकते हैं।
हम्म,
देखिए यहाँ पर एक बहुत ही अद्भुत बात है, मैं इसे इन्हें समझाना चाहता हूँ, बस ऐसे इसे समझना है, इसलिए बस इसे पढ़ते हैं। लेकिन अगर चौथे अध्याय के वचन तीन और चार को ध्यान से पढ़े तो, तो देखिए यहाँ पर एक मेघधनुष के बारे में बताया है, है ना? यानी सिंहासन के ऊपर एक मेघधनुष है कहता है। अध्याय चार में देखिए वचन तीन यहाँ पर पढ़ते हैं,
जी हाँ। And he whose had there had the appearance of jasper carnelian, and around the crown there was a rainbow that had an appearance of an emerald. Rainbow,
rainbow appearance of the मेघधनुष का कलर कैसा होगा?
emerald. Rainbow का तो डिफरेंट कलर्स होना चाहिए ना, सेवन कलर्स है ना।
सात रंग होते हैं ना? यहाँ क्या लिखा है?
जी हाँ, rainbow that had an appearance of an emerald ऐसा लिखा है।
जी, मरकत यानी हरे रंग का।
देखिए, इसके पीछे एक बड़ा आत्मिक सत्य है।
ओके, डिफरेंट डायमेंशंस है।
जी हाँ, मेघधनुष सात रंगों का होता है ना?
जी हाँ,
यहाँ हरे रंग का एक मेघधनुष है। यही मेघधनुष इसके पहले कहाँ पर आया था याद है?
वो तो बिगनिंग में ही आता है, जेनेसिस में आता है।
उत्पत्ति में नूह के समय में।
जी हाँ,
और ये सच में किसके लिए चिन्ह था?
कवेनेंट,
कवनेंट, यानी उस सिंहासन, उस दयासन के पास में एक वाचा है। उस वाचा का रंग क्या है? हरा, मरकत के रंग का।
एमराल्ड,
मरकत के रंग का है। मेघधनुष सात रंगों का है, ये मरकत के रंग का है। बाइबल में हरा रंग किसे दर्शाता है? इसराइल के बारह गोत्र के बारह रंग प्रभु ने दिए। याजक के वस्त्र के रंग के बारे में बताया है।
करेक्ट,
अब ये जो बारह रंग हैं, यानी बारह रंग में चौथा रंग मरकत का है। इसराइल के गोत्र में चौथा गोत्र यहूदा है।
एकदम करेक्ट लिंक पे आ रहा है।
देखिए, चौथा गोत्र मरकत कहाँ गया है, यानी चौथे गोत्र को मरकत के जैसे रखा ऐसे कहते हैं। चौथा गोत्र यहूदा का है। यहूदा गोत्र के लिए बनाई गई ये वाचा है, यानी उस वाचा में से होकर आएँगे तो स्वर्ग में जा पाएँगे। यीशु यहूदा के गोत्र में आकर वाचा बांधते हैं। इस वाचा को हमें समझना होगा, इसलिए पौलुस कहता है कि हमें उस दयासन के पास में आना है। यहूदा गोत्र में आकर वो बलिदान हुए। कितना बड़ा रहस्य यहाँ पर छिपा है देखिए।
बहुत ही डीप है और रेवलेशन उतना इंटरेस्टिंग भी है।
जी हाँ, इसलिए मैं कह रहा हूं कि हर एक चीज के पीछे में स्वर्ग का एक बड़ा भेद रखा है।
आप तो आसानी से कह रहे हैं, लेकिन उसके पीछे आपका 25-30 साल का अनुभव भी बात कर रहा है। लेकिन इसे जो पहली बार पढ़ रहा है तो उनको कैसे, ये एक सवाल है ना।
देखिए, ऐसा ही है।
देखिए, अगर उनको 20 साल का अनुभव हो तो ही ये समझ पाएँगे, क्या कैसा ये <laughs>
देखिए देखिए ऐसा कुछ नहीं है। दो विषय हैं। एक तो यानी हम जितना मांगेंगे उतना ही देंगे। याकूब को देखिए, उसने जो आशीर्वाद मांगा उतना आशीर्वाद देना ही पड़ा।
करेक्ट। तो हमारे पूछने का तरीका है,
हम जो मांगेंगे वो देंगे। फिर एक और बात है, चुनाव। हर एक को कुछ देंगे। केवल प्रकाशित वाक्य में नहीं, उत्पत्ति में भी इसी तरह से है, निर्गमन में है। यानी हर एक किताब के पीछे, हर एक वचन के पीछे बहुत बड़ा ऐसा अद्भुत रहस्य छिपा है।
तो हम जितना खोद रहे हैं उतना हमें मिलेगा।
यानी हम जितनी गहराई में जाएँगे उतना ही हमें दिया जाएगा। कोई भी किताब देखिए, श्रेष्ठ गीत में आठ अध्याय हैं। इन आठ अध्यायों पर बीस साल तक मनन किया है। मैं श्रेष्ठ गीत पर बहुत मनन कर रहा हूं। इसमें इतना रहस्य है। मैं ये इसीलिए कह रहा हूं, यानी परमेश्वर ने हर एक विषय के पीछे कुछ चीजें छिपाई हुई हैं। अगर हम बैठकर उस पर मनन करेंगे, देखिए केवल उस पर मनन करने से ही नहीं मिलेगा, परमेश्वर ने देना भी चाहिए। ये टू वे है, यानी दोनों तरफ से होगा ही। जिन्हें नहीं दिया वो मांग कर ले सकते हैं। मांग के देखिए, जो मांगते हैं उसे परमेश्वर भरपूरी से देते हैं। मांगिए, निश्चय आपकी खुशी के लिए परमेश्वर ये आपको देंगे। परमेश्वर जरूर देंगे। हर एक चीज वो हमें देना चाहते हैं।
तो अभी चूँकि टाइम शॉर्ट है, ये चैप्टर 4 में हम बिगनिंग तक आए हैं, लेकिन इस चैप्टर 4 का सार ही इसी में है, ऐसा मुझे लगता है। क्या हम इसमें कुछ मिस कर गए क्या? क्योंकि कुछ ही मिनट है।
नहीं, अभी भी मुझे लोगों को एक विषय के बारे में बताना जरूरी है।
जिसे हम स्वर्ग समझते हैं उसमें और इस स्वर्ग में बड़ा फर्क है। अगर हम इसके बारे में एक अलग एपिसोड बनाएं और इसे सिखाएं तभी समझ पाएंगे, क्योंकि स्वर्ग के बारे में लोगों के मन में गलत विचार हैं, गलत चीजें उन्हें बताई गई हैं।
समझेंगे। नहीं, बाइबल में पूछ रहे हैं ना कि क्या क्या मेरी स्त्री को मैं वहाँ देख सकता हूँ, इस तरह के, क्योंकि वो सम, समझते हैं, ऐसे ही सवाल कर रहे हैं, लेकिन वो एक्सप्लेन भी कर रहे हैं प्रभु, वहाँ जाने पर आप आप इस तरह की उम्मीद नहीं कर सकते।
जी हाँ, यानी जैसे हम उम्मीद करते हैं, यहाँ पर न कोई स्त्री है न कोई पुरुष है, कोई भी नहीं है।
<laughs> हाँ, करेक्ट,
देखिए, हर वचन के पीछे में निश्चय ही एक आधार है। स्वर्ग के बारे में प्रकाशित वाक्य जो हमें दिया गया है, यानी जो भविष्यवाणियां हमें दी हैं और हमें जो दर्शन बताए गए हैं, अगर वो सब वचन के आधार पर है तो ही ठीक है, अगर नहीं है तो वो भी नहीं है।
हम्म।
कोई मुझे मूर्ख न बनाए, इसलिए स्वर्ग ने मुझे ये सब दिया है।
करेक्ट,
देखिए, स्वर्ग के बारे में एक कदम आगे बढ़कर देखें तो ये एक राज्य है, ये एक विशाल साम्राज्य है और इस साम्राज्य का एक भाग मुझ में भी है।
हम्म,
इसलिए यीशु ने कहा, स्वर्ग राज्य तुम में वास करता है। उस साम्राज्य का एक भाग मुझमें एक्सटेंड हुआ है। इस राज्य का हेडक्वार्टर वहां है। मैं जो उसका दूतावास हूं, मैं अभी भारत में हूं।
हाँ, आप एक डिप्लोमेट हैं।
यानी मैं तो हूं, देखिए ये एम्बेसी के जैसे है, डिप्लोमेट जैसे है, एम्बेसी में काम करने वाला व्यक्ति हूं। मैं कभी न कभी हेडक्वार्टर में जाना चाहूंगा, कुछ भी एक दिन हेडक्वार्टर में जाना है।
जी।
ये इस तरह से है। देखिए, हेडक्वार्टर तो निश्चय ही है, ऊपर है। अभी मैं यहाँ पर उसकी एक शाखा को देख रहा हूँ, बस यही तो बात है। एक दिन आएगा, निश्चय ही यीशु मसीह के द्वारा मैं स्वर्ग में प्रवेश करूंगा।
बहुत ही डिटेल में बात की ब्रदर जगन। ये जो Revelation chapter 4, इसे हमें दर्शकों को और डिटेल से बताना है। जैसे कि आपने कहा, हेवन के बारे में एक अलग से यानी एक्सक्लूसिवली हम एक एपिसोड बनाएंगे, ज़रूर हम इसे बनाएंगे, क्योंकि दर्शकों को इसके बारे में बहुत सारे सवाल है। ये जो पर्टिकुलर चैप्टर, वही नहीं, हेवन के बारे में भी, बट कंक्लूजन में आप दर्शकों को क्या कहना चाहते हैं?
बस एक बात बताकर मैं इसका सारांश देना चाहूंगा।
यस,
हम इसमें दर्शकों को भी इंटरैक्ट करवा सकते हैं शायद, यानी उनमें भी स्वर्ग के बारे में संदेह हो सकते हैं, यानी बहुत सी बातें जो उनके मन में उठती हैं वो पूछेंगे तो वो अगर पूछे तो हम कह सकते हैं, यानी हम स्वर्ग के बारे में एक एक्सक्लूसिव प्रोग्राम करेंगे, स्पेशल प्रोग्राम में स्वर्ग के बारे में बताएंगे, यानी सब स्पष्ट होगा।
हाँ ज़रूर,
मैं यही चाहता हूं कि किसी तरह से कोई किसी को भरमाने न पाए, खासकर बाइबल के बारे में कोई गलत विचार ना हो, यानी बाइबल की बातों को हम देखेंगे, यही कॉन्सेप्ट है।
करेक्ट।
तो फिर अंत में कहूंगा, स्वर्ग का राज्य तो हम में वास करता है। परमेश्वर ने इसे हमारे अंदर उंडेला है। पुराने नियम में पवित्र आत्मा दिया नहीं गया था, नए नियम में वो हमें दिया गया है। यानी जब हम मर जाएंगे तो स्वर्ग में जाएंगे। डिफॉल्ट के रूप में कहता हूं, यही बड़ा आशीर्वाद है।
देखिए, इस तरह की आशा और विश्वास पुराने नियम के लोगों में नहीं था। ये आशा परमेश्वर ने हमें दी है। तो स्वर्ग लोक तय की हुई ऐसी जगह है, यीशु वहाँ पर गए हैं, वही वहाँ से आए हैं, वहीं पर गए हैं, उन्हें छोड़ और कोई नहीं है। वही यहाँ आए थे और यहाँ से वहाँ गए थे। यानी देखिए, वही एकमात्र मार्ग है। मूसा को अगर हम देखें, इसराइली लोगों की अगुवाई करनी थी, उसके पहले भी मूसा जो है मिस्र में से होकर गया था। यानी जब वो वहाँ से निकल कर आया, इन लोगों को भी वो बाहर ले जा सकता था। इसी तरह से यीशु मसीह इस भूमि पर आए और उसके बाद में स्वर्ग में गए। वो रास्ता केवल उसे ही मालूम है, इसलिए कहा कि मैं ही मार्ग हूँ। वो जल्दी वापस आएँगे और हमें ले जाएँगे।
एक और मुख्य बात जो है Revelation chapter one verse seven में लिखा है कि वो क्लाउड में आएँगे। वो तो और भी इंटरेस्टिंग होगा।
बहुत सी चीज़ें हैं जो बादलों पर आधारित हैं।
क्लाउड को बेस करके रहेगा। क्लाउड की बात करते वक्त आज हमारे टेक्नोलॉजी उसके बेस पर है, काफ़ी सारी बातें भी है। उसकी जब बात करते हैं तो एक डिफरेंट एंगल में टेक्नोलॉजी को रेवलेशन में रखा ये सोचने पर मुझे आश्चर्य होता है।
हर एक का एक एंगल है। जब हम मनन करते हैं, किसी को समझ में नहीं आता है, किसी को वो समझ में आता है क्योंकि वो उसी फील्ड से हैं, उनके लिए अलग प्रकाशन होता है।
जी हाँ,
अगर कोई आर्कियोलॉजिस्ट है तो उसे उसकी तरह से प्रकाशन मिलते हैं और हम शायद उस तरह से नहीं समझ सकते हैं।
जी हाँ, मेरे लिए तो बहुत इंटरेस्टिंग है क्लाउड, ये शब्द ही बहुत ही इंटरेस्टिंग है।
बाइबल में बहुत सी बातें बादलों पर आधारित है, यानी बादल और हवा, ये दोनों बहुत ही महत्वपूर्ण हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद ब्रदर जगन, हमने बहुत सारी बातें की और अगले जो एपिसोड है उसमें आ, कुछ पॉइंट्स और चैप्टर फाइव में हम बात करेंगे। आज इस कार्यक्रम में आने के लिए आपको धन्यवाद। नमस्कार।